Continuing in the chapter of locomotion and movement, in the fourth lecture today, we are going to talk about skeletal system. अब ये जो Skeletal System है ना, ये बना है किससे? हड्डियों से और कार्टिलेज से मिलके। तो हड्डी भी और कार्टिलेज दोनों की दोनों चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होती हैं। फिर एनसीईआरटी कहती है क्या कि आपको इसका सिग्निफिकेंट रोल जो है बॉडी की मूवमेंट के अंदर देखने को मिलेगा। इस चीज़ का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हो कि आप इमेजिन करके देखो कि आप खाना किस तरीके से चबाओगे जब आपके पास जॉ की बोन्स ही ना हो, और किस तरह से चलोगे जब आपके पास हाथ पैर की कोई हड्डी ही ना हो। फिर बात आती है क्या कि जो बोन और कार्टिलेज है हमारा, ये एक स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है। स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव, कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू तीन चीज़ें हैं हमारी। पहला कार्टिलेज, दूसरा बोन्स और तीसरा ब्लड। ये आपको स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन वाले चैप्टर के अंदर एनसीईआरटी पढ़ा चुकी है। कार्टिलेज की बात करें तो कार्टिलेज की सबसे पहली बात कि कितनी टाइप का कार्टिलेज होता है, तो कार्टिलेज तीन टाइप का है। पहला है इलास्टिक कार्टिलेज, दूसरा है आपका हाइलिन कार्टिलेज और तीसरा है आपका फाइब्रस कार्टिलेज। हाइलिन कार्टिलेज और फाइब्रो कार्टिलेज या फाइब्रस कार्टिलेज के बारे में आप अपने Locomotion and Movement चैप्टर के अंदर पढ़ोगे और इलास्टिक कार्टिलेज के अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम वाले चैप्टर के अंदर पढ़ चुके हो, जिसके अंदर आपने ये पढ़ा था कि जो एपिग्लॉटिस है वो इलास्टिक कार्टिलेज के फ्लैप से बनी हुई है। हाइलिन कार्टिलेज जो है आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? रिब्स जब स्टर्नम से आर्टिकुलेट कर रही होंगी तब वहाँ पर आपको हाइलिन कार्टिलेज देखने को मिलेगा। और फाइब्रो कार्टिलेज कहाँ पर देखने को मिलेगा आपको? प्यूबिक सिम्फाइसिस के अंदर देखने को मिलेगा। अब बात कर रहे हैं कार्टिलेज की, तो कार्टिलेज के अंदर जो इंटरसेलुलर मटेरियल है वो सॉलिड होता है और प्लायबल होता है और ये कंप्रेशन को रेजिस्ट करता है। जो सेल्स होते हैं कार्टिलेज के उनका नाम होता है कॉन्ड्रोसाइट और कार्टिलेज को बनाने वाले सेल का नाम होगा कॉन्ड्रोब्लास्ट और कार्टिलेज को खाने वाले सेल का होगा यानी डिसॉल्व या डिस्ट्रॉय करने वाले सेल का नाम होगा कॉन्ड्रोक्लास्ट। ये जो हमारा कॉन्ड्रोसाइट है यानी हमारे कार्टिलेज का सेल, ये एनक्लोज्ड होता है छोटी कैविटीज़ के अंदर उस मैट्रिक्स में जो खुद हमारे कॉन्ड्रोसाइट ने ही बनाया था। ज़्यादातर कार्टिलेज जो होती हैं वर्टिब्रे के अंदर वो वर्टिब्रेट के एम्ब्रियो के अंदर ज़्यादातर कार्टिलेज जो होती हैं हमारे वर्टिब्रेट्स के एम्ब्रियो के अंदर, वो रिप्लेस हो जाती हैं हड्डियों के थ्रू एडल्ट जब हमारा एम्ब्रियो बन जाता है। वापस से इस पॉइंट को सुनो क्या कि हमारी जो ज़्यादातर कार्टिलेजेस हैं वो बोन में बदल जाती हैं जब वर्टिब्रेट्स का एम्ब्रियो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। जो कार्टिलेज है हमारा ये कहाँ कहाँ पर देखने को मिलता है? टिप ऑफ द नोज़ के अंदर देखने को मिलेगा, आउटर ईयर के जॉइंट्स में देखने को मिलेगा, वर्टिब्रल कॉलम के अंदर यानी रीढ़ की हड्डी के अंदर जो बीच में दो एडजेसेंट बोन्स हैं, वर्टिब्रा जिनको कहते हैं, तो दो एडजेसेंट वर्टिब्रा के बीच में भी आपको कार्टिलेज देखने को मिलेगा। फिर लिम्स और हैंड्स के अंदर भी कार्टिलेज देखने को मिलता है। बात आती है हड्डी की अब, तो हड्डी जो है हमारी, इसका भी कैसा है, हमारा हार्ड और नॉन प्लाएबल ग्राउंड सब्सटेंस है। हमारे कार्टिलेज के अंदर कैसा था, प्लाएबल था, और बोन्स के अंदर ये नॉन प्लाएबल है। किस तरीके से बना है? कैल्शियम के सॉल्ट्स और कोलेजन के फाइबर से बना है। हमारा कार्टिलेज कॉन्ड्रोइटिन सॉल्ट से बना था, बोन कैल्शियम के सॉल्ट से बनी है। बोन को स्ट्रेंथ देने के अंदर कैल्शियम के सॉल्ट और कोलेजन फाइबर्स का ही मेन रोल है। बोन हमारी वो मेन टिश्यू है जो कि सपोर्ट करती है स्ट्रक्चरल फ्रेम की तरह हमारे बॉडी को। जो बोन होते हैं वो सपोर्ट करती है हमारी किस चीज़ को, सॉफ्टर टिश्यूज़ को और ऑर्गन्स को, और उनकी प्रोटेक्शन का भी काम करती है। जैसे रिब केज के अंदर लंग्स, हार्ट वगैरह सब रखा हुआ है, वो इसका एग्जाम्पल हो सकता है। बात करें ऑस्टियोसाइट्स की, तो ऑस्टियोसाइट्स क्या होता है, बोन के सेल्स को ही हम लोग ऑस्टियोसाइट कहते हैं। ये लेक्यूने नाम की खाली जगह पर प्रेजेंट होते हैं। खाली जगह होती है लेक्यूने नाम की, उसके अंदर हमारा ऑस्टियोसाइट यानी बोन का सेल बना हुआ, भरा हुआ होता है। जो ऑस्टियोसाइट है वो है बोन का सेल, तो ऑस्टियोब्लास्ट हो गया बोन बनाने वाला सेल, बनाने वाला सेल। ऑस्टियोक्लास्ट का मतलब हो गया बोन को खाने वाला सेल, यानी बोन को डिसॉल्व करने वाला सेल। और इसी तरीके से कॉन्ड्रोब्लास्ट का मतलब बनाने वाला सेल और क्लास्ट का मतलब हमारा खाने वाला सेल, डिसॉल्व करने वाला सेल। जो लिम्ब की बोन्स होती हैं हमारे, जैसे हमारे लेग्स की लॉन्ग बोन्स, ये क्या काम करती हैं, वेट बियरिंग फंक्शंस को सर्व करने का काम करती हैं और ये इंटरेक्ट करती हैं स्केलेटल मसल्स के साथ, ताकि इनसे अटैच होकर के वो मूवमेंट्स को ब्रिंग अबाउट कर सकें। आखिरी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, बोन मैरो जो होती है कुछ बोन्स के अंदर, वहाँ पर रेड ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन का काम होता है, इसलिए आप उसको ये कहते हो कि इन बोन मैरो का काम क्या है, ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन का काम है। एरिथ्रोपोइसिस होती है इनके अंदर।
ये हमारा पूरा का पूरा आ, हमने देखा स्पेशल कनेक्टिव टिश्यू क्या क्या है। तीन थे जिसमें से दो हमने ब्लड और सॉरी बोन और कार्टिलेज पढ़ लिया। फिर ये डायग्राम एनसीईआरटी ने दिया है आपको, ये कार्टिलेज का डायग्राम है, इसके अंदर कोलेजन फाइबर्स देखने को मिल रहे हैं और ये क्या है हमारा कार्टिलेज का सेल यानी कॉन्ड्रोसाइट दे रखा है और ये हमारा बोन का रिप्रेजेंटेशन है। तो डायग्राम दे करके पूछा जा सकता है what does this structure represent. तो this represents a bone and this represents a cartilage. ये चीज़ एनसीईआरटी ने आपको दी कि ए फिगर कार्टिलेज है, बी फिगर बोन है। तो ए फिगर कार्टिलेज है, बी फिगर बोन है। वापस आए हम लोग अपने चैप्टर की तरफ, तो एनसीईआरटी क्या कहती है, जो हमारा फॉर्मर है यानी बोन है, इसके पास बहुत हार्ड मैट्रिक्स है, किसकी वजह से, कैल्शियम सॉल्ट्स की वजह से। और जो कार्टिलेज होता है इसके पास कैसा है, कॉन्ड्रोइटिन सॉल्ट्स का मैट्रिक्स है। तो कॉन्ड्रोइटिन सॉल्ट्स का मैट्रिक्स है तो ये स्लाइटली प्लाएबल होगा, लेकिन जो हमारा बोन का मैट्रिक्स है वो कैल्शियम सॉल्ट से मिलकर के बना है तो ये प्लाएबल नहीं होता। ह्यूमन बींग्स जो हैं कितनी हड्डियों से मिलकर के बने हैं, 206 हड्डियों से मिलकर बने हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, नंबर याद रखना है। टोटल हड्डियां 206 हैं और कुछ कार्टिलेज भी हैं। तो हड्डियां और कार्टिलेज दोनों मिला करके ही हमारा Skeletal System बनता है। हड्डी और बोन, सॉरी बोन और कार्टिलेज दोनों मिला के हमारा Skeletal System बनता है। जो Skeletal System है, सिस्टम है उसको हम लोग दो हिस्सों में बांटते हैं, अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर और एक्सियल स्केलेटन के अंदर। अब ये जो है हमारी बॉडी पूरी की पूरी रिप्रेजेंट हो रखी है, इसके अंदर आपको जो ब्लू में दिख रहा है ये सब हमारा एक्सियल स्केलेटन है और बाकी सब येलोइश जितना भी है ये सब हमारा अपेंडिकुलर स्केलेटन है। तो एक्सियल स्केलेटन एक तरीके से क्या देख रहे पा रहे हो आप कि एक्सिस के अंदर प्रेजेंट है। तो क्या-क्या चीज़ें आएंगी इसके अंदर, एक्सियल स्केलेटन के अंदर हमारी स्कल आ जाएगी, वर्टिब्रल कॉलम आ जाएगा पूरा, रिब्स आ जाएंगी और हमारी स्टर्नम आ जाएगी। बस चार चीज़ें हैं इसके अंदर जो हमारा एक्सियल स्केलेटन बना रहा, बना रहा है। एक्सियल स्केलेटन के अंदर क्या-क्या है, स्कल आता है, वर्टिब्रल कॉलम आता है, स्टर्नम आती है और रिब्स आती हैं। अब स्कल के अंदर देखो, स्कल बनी हुई है कितनी हड्डियों से, स्कल बनी है हमारी, अ, स्कल के अंदर होती हैं 29 हड्डियाँ, लेकिन ये बनी कितने से हैं हमारा, 23 से बनी है ये। यही चीज़ एनसीईआरटी ने आपको बताई अभी।
कि टोटल जो है हमारी 22 बोन है, ये 22 बोन है, एक हमारी हाइवाइड बोन है और छः हमारे ईयर ऑसिकल्स हैं। 22 बोन से हमारा स्कल बना है, जिसको आप फेस में और क्रेनियम में डिवाइड कर दोगे। एक हमारी हाइवाइड बोन हो जाती है और छः हमारे ईयर ऑसिकल्स हो जाते हैं। इस तरीके से स्कल कंटेन कितनी बोन्स को करती है? 29 को। फिर वर्टिब्रल कॉलम के अंदर आता है हमारा, फिर स्टर्नम आती है, स्टर्नम हमारी एक है और रिब्स हमारी कितनी हो गई? ट्वेल्व पेयर्स यानी ट्वेंटी फोर। तो इस तरीके से हम लोग अगर कैलकुलेट करते हैं तो हमारा एक्सियल स्केलेटन के अंदर एट्टी बोन्स बनती हैं। कितनी बोन्स बनती हैं? एट्टी बोन्स बनती हैं। वर्टिब्रल कॉलम की बात करें तो वर्टिब्रल कॉलम का डाटा यहाँ पर दे रखा है। सर्वाइकल की सात हैं, थोरेसिक की बारह हैं और लंबर की पाँच हैं और इन दोनों की सेक्रम और कॉकिक्स की एक एक रेस्पेक्टिवली। तो ये टोटल बनती हैं हमारी ट्वेंटी सिक्स। तो इसको भी हम लोग यहीं पर ऐड कर लें अगर, तो वर्टिब्रल कॉलम के अंदर ट्वेंटी सिक्स वर्टिब्रास हमें देखने को मिलेंगी। इसका फॉर्मूला भी याद रखना, C seven T twelve L five S S one और सी वन। तो एक इस तरीके से हमें क्या देखने को मिला कि ये ट्वेंटी सिक्स हो गई हैं, ये ट्वेंटी सिक्स वर्टिब्रा है हमारी, ठीक है। तो एक्सियल स्केलेटन के अंदर टोटल एट्टी बोन्स हैं। अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर कितनी होंगी? जब एक्सियल स्केलेटन के अंदर एक्सियल स्केलेटन के अंदर एट्टी बोन्स हैं और टोटल बॉडी में दो सौ छः हैं, तो अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर कितनी बोन्स हो जाएंगी हमारी? वन ट्वेंटी सिक्स बोन्स। ये है हमारा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन किस चीज़ के बारे में, Skeletal System के बारे में। अब हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, अपने एक्सियल स्केलेटन की। तो एक्सियल स्केलेटन के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं? सबसे पहली चीज़ हमारी स्कल देखने को मिल रही है, फिर वर्टिब्रल कॉलम देखने को मिल रहा है, स्टर्नम देखने को मिल रही है जो हमारे फ्रंट लाइन के अंदर जो है डैगर शेप की बोन है, और फिर रिब्स देखने को मिल रही हैं हमें हमारी पसलियाँ। ये कंस्टिट्यूट करती है हमारे एक्सियल स्केलेटन को। जो स्कल है ये कंपोज्ड है दो सेट्स ऑफ बोन्स के थ्रू। अब मैं थोड़ा क्लियर करता हूँ इसको ताकि मैं आप वो समझा पाऊँ जो मैं समझाना चाह रहा हूँ कि एनसीईआरटी ने ये जो टर्मिनोलॉजी यूज़ करी है, एनसीईआरटी ने ये जो टर्मिनोलॉजी यूज़ करी है कंपोज्ड ऑफ, कंपोज्ड ऑफ का क्या मतलब कि ये किससे बना है, तो ये बना है किससे, दो सेट ऑफ बोन्स से। पहली है हमारी क्रेनियल बोन्स और दूसरी है हमारी फेशियल बोन्स, जो कि मिल के बाईस बनती हैं नंबर में। क्रेनियल बोन्स क्या क्या मतलब कि जो ब्रेन बॉक्स को बनाती हैं, ब्रेन बॉक्स को बनाने वाली कितनी हड्डियाँ, फेशियल बोन्स यानी फेस को बनाने वाली कितनियाँ, कितनी हड्डियाँ हैं। तो क्रेनियल बोन्स कितनी हैं हमारी? आठ हैं। फेशियल बोन्स कितनी हो गई? चौदह हो गई और क्रेनियल बोन्स हो गई हमारी आठ। ये क्या करती है हमारी क्रेनियल बोन? ये हार्ड प्रोटेक्टेड आउटर कवरिंग बनाती है क्रेनियम, जिसका नाम है ब्रेन के लिए, तो यानी ब्रेन बॉक्स को बनाती हैं ये। The facial region is made up of 14 skeletal elements which form the front part of the skull. एक सिंगल यू शेप की बोन है हायोइड जिसका नाम है, जो कि प्रेजेंट है at the base of the buccal cavity. और एनसीईआरटी ने ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन अब डाली कि it is also included in the skull. In the skull, skull के अंदर ही हम लोग हमारी हायोइड बोन को मानते हैं, जो कहाँ पर प्रेजेंट है? Base of the buccal cavity के अंदर प्रेजेंट है। Base of the buccal cavity में कौन सी बोन हो गई हमारी? स्कल हो गई, ओ सॉरी हायोइड हो गई, जो कि सिंगल है और यू शेप्ड की बोन है। सिंगल है मतलब पूरी की पूरी बॉडी में बस एक ही बोन है। तो इस तरीके से हमने पूछा आपसे कि skull is composed of how many bones. क्या क्वेश्चन है? Skull is composed of how many bones, तो आपका आंसर होगा ट्वेंटी टू। अगर यही क्वेश्चन हो जाए skull contains how many bones, contains how many bones का आंसर होगा ट्वेंटी नाइन। कंपोज्ड का आंसर है ट्वेंटी टू। कंटेन का आंसर ट्वेंटी नाइन क्यों है? क्योंकि इसके अंदर आप हायोइड और ईयर ऑसिकल्स भी ऐड करोगे। हमारे ईयर के अंदर तीन हड्डियां होती हैं, मैलियस, इंकस, स्टेप्स। दो कान हैं तो दोनों में तीन तीन हड्डी, तो छः हड्डियां ये हो गई, और हायोइड अपनी एक जो base of the buccal cavity के अंदर प्रेजेंट है, तो ये सात हड्डियां हमें और और ऐड करनी है इस ट्वेंटी टू की फिगर के अंदर, तब जाके ये ट्वेंटी नाइन होगा। तो skull contains how many bones, तो twenty nine. Skull is composed of how many bones, twenty two. अब ये नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितने जो डायग्राम में दे रखे हैं, लेकिन अगर आप एक बार नज़र मार करके याद कर लोगे तो बेहतर रहेगा। जो लोअर जो है हमारा, ये जो लोअर जो है, जो मूवेबल जो है, इसका नाम होता है मैंडिबल। जो ऊपर वाला अपर जॉ होता है इसका नाम है मैक्सिला। फिर बात आती है, ये हायोइड बोन हमारी दिख रही है, तीन बोन हमें याद हो गई। सामने वाली जो बोन जो हमारा माथा बनाती है, सामने की तरफ है, फ्रंट में है, उसका नाम क्या है? फ्रंटल बोन है। फिर बात आती है फ्रंटल बोन के हल्का सा पीछे हम जाएं तो हमें यहाँ पर साइड में क्या देखने को मिलेगी? हमारी पेराइटल बोन। कान हमारा इधर है, कान के ऊपर जो हमें देखने को मिलेगी, कान को हम लोग क्या बोलते हैं? टिम्पैनम है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन भी हमारे ईयर ड्रम को हम लोग कहते हैं। तो ये कौन सी बोन हो गई हमारी? टेम्पोरल बोन हो गई।
और ये ऊपर कौन सी है? पेराइटल बोन है। तो एक पेराइटल बोन इधर होगी और दूसरी पेराइटल बोन दूसरी तरफ होगी। सिमिलरली एक टेम्पोरल बोन इधर होगी, दूसरी टेम्पोरल बोन दूसरे कान की तरफ होगी। फ्रंटल बोन सिर्फ एक होगी। फिर हमें एक ऑसिपिटल बोन भी देखने को मिल रही है, सबसे पीछे जो होगी उसको क्या बोलेंगे? ऑसिपिटल बोन है। फिर बात आती है क्या, एक है ये स्फिनॉइड बोन हमें देखने को मिल रही है, एक एथमॉइड बोन होती है अंदर की तरफ को, और लेक्राइमल बोन हमें देखने को मिल रही है ये छोटी सी। फिर एक नेज़ल बोन है। तो इस तरीके से लेबलिंग पूछी जा सकती है। फिर ये चीक बोन जो हमें दिख रही है मैक्सिला के जस्ट ऊपर, ये है जाइगोमैटिक बोन। तो इस तरीके से हमने ये डायग्राम समझ लिया। ऑल्दो इतना इंपॉर्टेंट या इतनी गहराई में पूछा नहीं जाता, लेकिन हो सकता है पूछ ले, क्योंकि एनसीईआरटी में गिवन है, आपको याद होना चाहिए। फिर हम लोग फर्दर मूव करें क्या कि एनसीईआरटी क्या कह रही है, ईच मिडल ईयर, कौन सा ear, outer ear, middle ear या इनर ईयर? तो मिडल ईयर, मिडल ईयर के अंदर तीन टाइनी बोन्स होती हैं। किस तरीके की टाइनी बोन्स हैं, क्या नाम है इनका? मैलियस, इंकस और स्टेप्स, जिसको आप कलेक्टिवली ईयर ऑसिकल्स कहते हो। तीन हड्डी एक कान में, तीन हड्डी एक कान में, तो दोनों कानों में टोटल कितनी हड्डी? छः हड्डी। स्कल रीजन जो होता है ये आर्टिकुलेट करता है, यानी जुड़ जाता है किसके साथ? विद सुपीरियर रीजन। किसके सुपीरियर रीजन के साथ? Of the vertebral column. अब हमारा ये वर्टिब्रल कॉलम यानी रीढ़ की हड्डी ये दे रखी है, ये रीढ़ की हड्डी है। इस रीढ़ की हड्डी का स्टार्टिंग पॉइंट ये है, तो इसका सुपीरियर रीजन कौन सा होगा? सुपीरियर रीजन इसका ये सबसे ऊपर वाला होगा। इसके साथ क्या जुड़ेगा हमारा? हमारा स्कल रीजन जुड़ेगा, यानी स्कल हमारी रीढ़, हमारी रीढ़ की हड्डी से स्कल जुड़ जाएगा with the help of two occipital condyles. कितने ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स? ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स कितने हैं? दो हैं। इसीलिए हम लोगों ने स्कल को, हमारी ह्यूमन स्कल को क्या बोला? डाइकॉन्डाइलिक स्कल, क्योंकि कितने कॉन्डाइल्स हैं? कॉन्डाइल कितने हैं हमारे? डाई यानी दो हैं। अब ये कॉन्डाइल्स क्या होते हैं, ये एनसीईआरटी ने यहाँ दिखाया है। ये देखो, ये ऑसिपिटल कॉन्डाइल दिखाए हुए हैं कि ये कि गुल्ला गुल्ला जैसा निकला हुआ दिखाया है हमारी ऑसिपिटल बोन के अंदर से, और दोनों तरफ एक एक ऑसिपिटल कॉन्डाइल निकलता है, इसीलिए हम लोग हमारे ह्यूमन स्कल को डाइकॉन्डाइलिक स्कल भी कहते हैं। फिर बात आती है हमारी वर्टिब्रल कॉलम की। तो वर्टिब्रल कॉलम के अंदर कितनी हड्डियां हैं, हमने बताया था कि 26 हड्डियां हैं, 26 हड्डियां हैं जो कि सीरियली अरेंज्ड हैं, और इनका नाम क्या होता है? वर्टिब्रा होता है। और रीढ़ की हड्डी कहाँ पर होएगी? डॉर्सली, कमर की तरफ है। ऑब्वियसली बात है, डॉर्सल होगी, ये वेंट्रल नहीं हो सकती। इन शब्दों के साथ ही खेला जाता है, इसलिए बहुत गौर से पढ़ना।
जो वर्टिब्रल कॉलम है हमारा, ये एक्सटेंड करता है कहाँ से कहाँ तक? बेस ऑफ द स्कल से, बेस ऑफ द स्कल से ये हमारी टेल बोन पे जाके हिप रीजन के अंदर एंड करेगा और कंस्टिट्यूट करेगा पूरा का पूरा main framework of the trunk. Her vertebra के अंदर से, अब बताओ भाई, मेरी रीढ़ के हड्डी के अंदर ही तो मेरी स्पाइनल कॉर्ड होगी। तो जब मेरी रीढ़ की हड्डी किससे बनी है? वर्टिब्रा से मिलके बनी है। तो ईच वर्टिब्रा यानी हर वर्टिब्रा के अंदर एक सेंट्रल हॉलो पोर्शन होगा और इस सेंट्रल हॉलो पोर्शन का नाम क्या होगा? मेरा न्यूरल कैनाल। इस न्यूरल कैनाल से क्या पास होएगा? स्पाइनल कॉर्ड पास होएगी। इस स्पाइनल कॉर्ड के पास होने से मेरा क्या है, सीएनएस कंप्लीट हो जाएगा। यानी ऊपर क्रेनियम जो मेरा फॉर्म हुआ था, देखो क्रेनियम जो था हमारा क्रेनियल बोन से मिलकर के हमारा क्रेनियम बना था, इसके अंदर ब्रेन भरा हुआ था। और अब वर्टिब्रल कॉलम से मिलकर के मेरी क्या बनी है, रीढ़ की हड्डी बनी है। इसके अंदर भी एक स्पेस है जिसका नाम है क्या, न्यूरल कैनाल। और इस न्यूरल कैनाल के अंदर मेरी स्पाइनल कॉर्ड फंस भरी हुई है। अब बात आती है वर्टिब्रल कॉलम के अंदर जो फर्स्ट वर्टिब्रा है मेरी, उसका नाम क्या है, एटलस है। तो दूसरी दूसरी वर्टिब्रा का क्या नाम है, एक्सिस। ये नाम याद रखना, पहली का नाम है एटलस और दूसरी का नाम है एक्सिस। एनसीईआरटी अभी दूसरी के बारे में भी बात करेगी। तो पहली वर्टिब्रा कौन सी है, एटलस है, और दूसरी वर्टिब्रा है एक्सिस। और जो हमारी एटलस है ये वर्टिब्रे ये आर्टिकुलेट करती है किसके साथ, ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स के साथ। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो गई कि कौन सी वो वर्टिब्रा है जो आर्टिकुलेट करती है ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स के साथ, तो हमारी वो वर्टिब्रा है हमारी एटलस। फिर बात आती है कि वर्टिब्रल कॉलम को आपने किस तरीके से बांटा, तो इसको याद रखने के लिए मैंने आपको वो फॉर्मूला बताया, C seven T twelve L five S one और सी वन की सर्वाइकल के अंदर सेवन वर्टिब्रा, थोरेसिक के अंदर ट्वेल्व वर्टिब्रा, थोरेक्स के अंदर ट्वेल्व वर्टिब्रा, लुम्बार के अंदर पाँच वर्टिब्रा, सेक्रल और कॉकेजियल रीजन के अंदर हमारी एक एक वर्टिब्रा आएगी। The number of cervical vertebra are seven in almost all mammals. अब ये देखो, ये एनसीईआरटी ने क्या बात बोली कि सारे के सारे में, ऑलमोस्ट सारे के सारे में, the number of cervical vertebra are seven in almost all mammals including human beings. ये ऑलमोस्ट ऑल क्यों बोला? क्योंकि इसकी सिर्फ तीन एक्सेप्शंस हमें देखने को मिलती हैं। दो तो इनका कोई स्लॉथ ही है जो two four two toed three toed इस तरीके से मॉथ है, स्लॉथ जो भी है। बहरहाल इसकी टोटल टोटल तीन एक्सेप्शन है पूरी की पूरी एनिमल किंगडम के अंदर। बाकी सारे के सारे जितने भी मैमल्स हैं हमारे, वो सब जो है सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा वाले हैं। और ये तीन एग्जाम्पल्स जो हैं इनमें कोई जो है पाँच का है, कोई छः का है और एक जो है नौ का भी है। तो बहरहाल ये तो एक्सेप्शन है हमारी, लेकिन एनसीईआरटी ने जो स्टेटमेंट बोली The number of cervical vertebra are seven in almost all mammals including human beings. तो अब ये स्टेटमेंट आपकी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन के अंदर आ सकती है कि विदाउट एनी एक्सेप्शन की जो सर्वाइकल वर्टिब्रा होती हैं वो सेवन होती हैं सारे मैमल्स में, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। इस तरीके से इस ऑलमोस्ट की वजह से यहाँ पे कई सारी स्टेटमेंट्स पॉसिबल हैं, तो इसका गौर करना थोड़ा सा। फिर एनसीईआरटी कहती है क्या कि जो वर्टिब्रल कॉलम है हमारा वो प्रोटेक्ट करता है स्पाइनल कॉर्ड को, सपोर्ट करता है हमारे हेड को और सर्व करता है पॉइंट ऑफ अटैचमेंट के लिए, जहाँ पर हमारी रिब्स आकर के आर्टिकुलेट करेंगी और हमारी जो बैक की मसल्स हैं, पीठ की मसल्स हैं, ट्रपीजियस है वगैरह वगैरह और भी मसल्स हैं हमारी, लैटिसिमस डोर्साई है, ये सब जो है आर्टिकुलेट करेंगे आकर के। बहरहाल ये सब आप जो है अपने एमबीबीएस में आकर के पढ़ोगे। बस वर्टिब्रल कॉलम की जो यहाँ पर फंक्शन एनसीईआरटी ने दी है, अब आपको वही याद रखने हैं। पहला काम क्या है, क्या प्रोटेक्ट करता है स्पाइनल कॉर्ड को। दूसरा काम कर क्या है कि सपोर्ट करता है हेड को। तीसरा काम क्या है कि सर्व करता है पॉइंट ऑफ अटैचमेंट के लिए रिब्स के। फिर जो है चौथा क्या चीज़ है, मस्कुलेचर ऑफ बैक के लिए भी जो है पॉइंट ऑफ अटैचमेंट की तरह ये सर्व करता है। फिर लास्ट में आती है हमारी बात किसकी, स्टर्नम की। स्टर्नम जो है हमारी, स्टर्नम क्या है, एक डैगर शेप की किस तरीके की बोन है, फ्लैट बोन है। फ्लैट बोन है जो कि वेंट्रल मिड लाइन के अंदर प्रेजेंट है। वेंट्रल का मतलब क्या है, सामने की तरफ है। जो हमारा चेस्ट रीजन है, अगर ये दोनों निप्पल्स को कंसिडर करें हम लोग, तो ये जो बीच में सेंटर में हमारी ये जो बोन होती है डैगर शेप की, ये हमारी क्या होती है, स्टर्नम होती है। यहाँ पर हम लोग इसको देख भी सकते हैं कि ये स्टर्नम है हमारा। स्टर्नम का ये जो पार्ट होता है इसको मैनुब्रियम बोलते हैं और ये जो प्रोसेस निकलता है इसको जिफॉइड प्रोसेस बोलते हैं और ये बॉडी ऑफ द स्टर्नम है। बहरहाल ये आपको इतना डिटेल में नहीं जाना, सिर्फ इतना याद रखना है कि हमारी डैगर शेप की बोन है जिसका नाम क्या है, स्टर्नम। ये हमें सामने स्टर्नम देखने को मिल रही है तो ये वेंट्रल है। ये पीछे जितनी भी दिख रही हैं हमें ये ये वर्टिब्रास दिख रही हैं और ये ऐसे पूरा बेस ऑफ द स्कल से लेकर के हिप रीजन तक जाएगा हमारा टेल बोन तक। ये डॉर्सली प्लेस्ड है और लैटरली क्या है हमारा, ये रिब्स प्रेजेंट है। लास्ट बात आती है अब हमारी रिब्स के बारे में और हमारा एक्सियल स्केलेटन कंप्लीट हो जाएगा। अब हम लोग बात करें रिब्स की, तो रिब्स कितनी है, बारह पेयर हैं, यानी टोटल कितनी रिब्स हैं हमारे पास, ट्वेंटी फोर रिब्स टोटल हैं। Each rib is again flat bone. अब तक फ्लैट बोन के दो एग्जाम्पल आ गए, पहला स्टर्नम और दूसरा ट्वेंटी फोर की ट्वेंटी फोर रिब्स।
ये पीछे कहाँ पर कनेक्टेड होती हैं? डॉर्सली ये कनेक्टेड होती हैं किसके साथ? वर्टिब्रल कॉलम के साथ। और वेंट्रली कहाँ जुड़ती हैं? स्टर्नम के साथ। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है रिब का वो क्या है। तो भैया ये डॉर्सली यानी पीछे की तरफ जो है वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी हुई है, रीढ़ की हड्डी से, और वेंट्रली जुड़ी हुई है हमारी स्टर्नम से। हम लोग ये चीज़ यहाँ देख भी सकते हैं कि अगर इस वाली रिब को कंसिडर कर रहे हैं हम लोग, रिब नंबर फाइव को, तो आप इस रिब नंबर फाइव को देखो कि ये पीछे कहाँ से कहाँ जुड़ी है, हमारे वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी हुई है और आगे आके ये स्टर्नम से जुड़ रही है। बाकी की जो रिब्स हैं, जैसे ये दो फ्लोटिंग रिब्स हैं, ये अलेवेंथ और ट्वेल्थ, ये भी पीछे कहाँ से निकल के आ रही हैं, हमारी वर्टिब्रल कॉलम में से निकल के आ रही हैं। तो आप एक चीज़ को देखो कि आपको यहीं पे देखने को मिला कि कुछ वर्टिब्रा और कुछ रिब्स ऐसी हैं जो पीछे से कर तो रही हैं लेकिन आगे आके नहीं मिल रही हैं, और कुछ ऐसी भी दिख रही हैं आपको कि जो डायरेक्टली स्टर्नम के अंदर नहीं लग रही हैं, सेवन्थ रिब के अंदर जुड़ जा रही है। जैसे ये एट्थ है, ये नाइन्थ है और ये टेंथ है, ये सेवन्थ रिब के अंदर आके मिल गई और सेवन्थ रिब फिर स्टर्नम में जुड़ी। और ये जो है पीछे से इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो है ये तो स्टर्नम में लगी ही नहीं। सारी की सारी रिब्स जो हैं वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी हुई होती हैं, ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है, लेकिन कुछ रिब्स जो हैं आगे सामने से नहीं जुड़ी हुई होती। इसके बारे में हम लोगों ने बात करनी है, ये खास केस बन जाता है। पहली बात तो यही हो गई कि डॉर्सली किससे कनेक्टेड होएगी, डॉर्सली वर्टिब्रल कॉलम से होगी, और वेंट्रली किससे होगी, स्टर्नम से होगी। दो आर्टिकुलेशन सरफेस होती हैं डॉर्सल साइड पे, इस तरीके से कुछ दो दो आर्टिकुलेशन सरफेस होते हैं हमारी रिब के पास, जो डॉर्सल एंड पे जहाँ पर उसको वर्टिब्रल कॉलम से कनेक्ट होना होता है। और इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं कि जो रिब होती है वो कैसी होती है, बाइसिफेलिक होती है। जो ट्रू रिब्स हैं, ट्रू रिब्स किन को कहते हैं हम लोग, फर्स्ट सेवन पेयर्स को कहते हैं, फर्स्ट सेवन पेयर्स को कहते हैं। यानी चौदह रिब्स जो हैं हमारी इन टोटल ट्रू रिब्स हैं। डॉर्सली जो ट्रू रिब्स होती हैं वो थोरेसिक वर्टिब्रे से जुड़ी हुई होंगी, ऑब्वियस सी बात है थोरेसिक वर्टिब्रे से जुड़ी हुई होंगी ही होंगी। और वेंट्रली कैसे कनेक्टेड होंगी, हमारे स्टर्नम से कनेक्टेड होंगी। किस किस कार्टिलेज की मदद से, हाइलिन कार्टिलेज की मदद से। तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि कार्टिलेज भी कौन सा इन्वॉल्व है, हाइलिन कार्टिलेज इन्वॉल्व है। फिर बात आती है क्या कि हमारा एक से सात पूरा हो गया, अब बात आती है आठ, नौ और दस की। अब ये जो आठ, नौ और दस पेयर ऑफ रिब्स हैं हमारा, ये आर्टिकुलेट डायरेक्टली नहीं करते, do not articulate directly with the sternum, यानी स्टर्नम के साथ डायरेक्टली खुद से नहीं जुड़ रहे हैं, लेकिन ये ज्वाइन करते हैं हमारे सेवेंथ रिब को, With the help of hyaline cartilage again. तो यहाँ पर हम लोग जो है डायग्राम में देख रहे हैं कि ये एट्थ रिब, ये नाइन्थ और ये टेंथ रिब, ये किस कार्टिलेज की मदद से जुड़ा? हाइलिन कार्टिलेज की मदद से सेवेंथ रिब के अंदर जुड़ गया और सेवेंथ रिब जो है फिर स्टर्नम में जुड़ गई जा करके। ये चीज़ बोली गई। इनको हम लोग क्या बोलते हैं? वर्टिब्रो, इनको हम लोग बोलते हैं वर्टिब्रो कॉन्ड्रल रिब्स कहते हैं। तो हमारी ये जो ट्रू रिब्स थी इनका नाम क्या हो जाएगा? वर्टिब्रो स्टर्नल हो जाएगा। वर्टिब्रो कॉन्ड्रल का मतलब फॉल्स रिब्स, और जो लास्ट हमारी जो दो पेयर बचे अलेवन और ट्वेल्व, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? इनको बोलते हैं हम लोग फ्लोटिंग रिब्स। क्यों? क्योंकि ये जो है किससे अटैच नहीं होते? स्टर्नम से अटैच नहीं होते। लास्ट टू पेयर्स यानी अलेवेंथ पेयर और ट्वेल्थ पेयर जो रिब्स का है वो कनेक्टेड नहीं होते वेंट्रली। वेंट्रली कनेक्टेड नहीं होते यानी किससे कनेक्टेड नहीं होते? ये स्टर्नम से नहीं कनेक्टेड होते, इसीलिए हम लोग इनको फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। फिर बात कर रही है एनसीईआरटी क्या कि जो थोरेसिक वर्टिब्रे है, रिब है और स्टर्नम है, ये कलेक्टिवली फॉर्म करता है हमारा रिब केज। यानी रिब केज को बनाने के अंदर हमारी वर्टिब्रा लगी। कौन सी वर्टिब्रा लगी? थोरेसिक वर्टिब्रा लगी। वर्टिब्रा होती कौन कौन सी है? सर्वाइकल वर्टिब्रा होती है, थोरेसिक वर्टिब्रा होती है, लुम्बार होती है, सेक्रल होती है और कॉकिजियल होती है। तो रिब केज के अंदर हमारी थोरेसिक वर्टिब्रा लगती हैं। अच्छा, मैं आपसे पूछ रहा हूँ एक सवाल, मुझे बताओ कि जब हमने यहाँ ये चीज़ पढ़ी कि थोरेसिक वर्टिब्रा नंबर में कितनी है, बारह हैं, बारह थोरेसिक वर्टिब्रा हैं, तो इस तरीके से कुछ लगी हुई होंगी ये एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक। जब ये बारह हैं टोटल नंबर में और हम बोल रहे हैं कि जितनी भी रिब्स होती हैं वो डॉर्सली तो कनेक्टेड होती ही होती हैं, चाहे ट्रू रिब्स हों, चाहे फॉल्स रिब्स हों, चाहे हमारी फ्लोटिंग रिब्स हों, ठीक है, वो डॉर्सली हमारे वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी होंगी ही होंगी। और जब थोरेसिक रीजन के अंदर प्रेजेंट है तो वहाँ पर कितनी हमारी वर्टिब्राज होती हैं? बारह, एक दो तीन, तीन छः तीन नौ, एक दो और एक, बारह हमारी वर्टिब्रा हमने ये बना ली। अब मैं आपसे लॉजिकली पूछ रहा हूँ कि जब सारी की सारी रिब्स को पीछे डॉर्सली कनेक्ट होना ही है तो लॉजिकली कितनी रिब्स होनी चाहिए? हर में से दो जुड़ेंगी तो इस तरीके से हमारा बारह पेयर बन जाएगा। यही चीज़ मैं आपको नोट करवाना चाह रहा हूँ कि ये डाटा जो है सिमेट्रिक है और मैच कर रहा है कि थोरेसिक वर्टिब्रा भी बारह ही होती हैं और हमारी रिब्स जो हैं वो भी बारह पेयर ही हैं और पीछे जा कर के वर्टिब्रा में ये लगेगा, वर्टिब्रा में अटैच हो जाएगी हमारी रिब दोनों तरफ से। तो इस तरफ अटैचमेंट होगी हमारी राइट वाले की और इस तरफ अटैचमेंट हो जाएगी लेफ़्ट वाले की। तो एक पेयर ऑफ रिब्स को हमारी एक वर्टिब्रा जोड़ के रखती है। ये भी क्वेश्चन बन सकता है, पूछा जा सकता है कि एक वर्टिब्रा कितने पेयर ऑफ रिब्स को पकड़ के रखती है? तो एक वर्टिब्रा से एक पेयर ऑफ रिब जुड़ता है, यानी एक वर्टिब्रा से दो रिब्स जुड़ती हैं। ये था पूरा का पूरा हमारा क्या, एक्सियल स्केलेटन। अब बात आती है अपेंडिकुलर स्केलेटन के बारे में। तो एनसीईआरटी कहती है क्या कि जो बोन्स हैं हमारे लिम्स की, यानी हाथ पैर की, अलॉन्ग विद their girdles जो हैं, ये कंस्टिट्यूट करता है हमारा अपेंडिकुलर स्केलेटन। हर लिम्ब जो है हमारा, चाहे वो हैंड हो, सॉरी हाथ हो, लिम्ब का मतलब फोर लिम्ब हो या हमारा हाइंड लिम्ब हो, इनमें तीस तीस हड्डियाँ होती हैं। अब वो तीस तीस हड्डियाँ कैसे होती हैं हम लोग देख लेते हैं कि भाई सबसे पहले एक हो गई हमारी ह्यूमरस, इधर ह्यूमरस है तो उधर होएगी हमारी फीमर, ठीक है। दूसरी चीज़ होती है हमारी रेडियस और अल्ना, ये हो गया हमारा आर्म का रीजन, ठीक। आर्म के रीजन में कौन मिली हमें, ह्यूमरस मिली। फोर आर्म के रीजन में हमें क्या मिलेगी, फोर आर्म के रीजन में मिलेगी रेडियस और अल्ना। इसमें भी गौर करो, जो रेडियस होगी ये हमारे, अ, ये अंगूठे की साइड होगी, तो हमारे ये, अ, अंगूठे की साइड कौन सी हुई, रेडियस हुई, और लिटिल फिंगर की तरफ होगी हमारी अल्ना। ये बात याद रखना। रेडियस किस तरफ, उस तरफ जिस तरफ हमारा थंब है, और अल्ना किस तरफ, जिस तरफ हमारी छोटी उंगली है, या अगर आप इसको कनकी उंगली कहते हैं तो वो भी कह सकते हैं। या फिर अब हम लोग इसकी बात करें, ये हो गया हमारा कौन सा रीजन जहाँ पर फीमर प्रेजेंट है, इसको हम लोग कहते हैं कि ये हमारी थाई है, और हम लोग इसको कहते हैं कि ये हमारा लेग है। तो लेग के अंदर हमारी कौन सी बोन होगी, टीबिया और फिबुला। अब इनके अंदर भी याद रखना कि हमारे टो की तरफ जो हमारा थंब है, इसकी तरफ हमारी टीबिया है। टीबिया जो है वो थंब की तरफ है, टीबिया जो है थंब की तरफ है, ठीक। और उधर कौन सी थी हमारी रेडियस जो थी वो थंब की तरफ थी। अब बात आती है क्या कि हमारे पैर के अंदर यहाँ जो एड़ियों का ये होगा, एड़ी है हमारी और बाकी की जो चीज़ें हैं, इसको बोलते हैं हम लोग टार्सल्स। टार्सल्स कितने होते हैं, सात होते हैं। मेटाटार्सल्स कितने होते हैं, पाँच होते हैं, और फेलेंजिस कितने होते हैं, चौदह होते हैं। पैर के अंदर टार्सल है तो हमारे हाथ के अंदर क्या होता है, कार्पल होता है। और कार्पल कितने होते हैं, आठ होते हैं। मेटाकार्पल पाँच होते हैं। फेलेंजिस हमारी कितनी होती हैं, फोर्टीन होती हैं। फेलेंजिस वो हैं जिस पे ऊपर हम लोग अपने हाथ पे काउंटिंग कर लेते हैं, तो ये टोटल फोर्टीन होती हैं। और हमारी पाम के अंदर जो हड्डियां हैं, ये पाम वाली हड्डियां जो हैं ये बनती हैं हमारी मेटाकार्पल्स, और जो रिस्ट है हमारी वो बनती है कार्पल। अब हमने बात करी थी चाहे वो अपर लिम्ब हो चाहे लोअर लिम्ब हो, दोनों के अंदर थर्टी हड्डियां हैं। तो एक हड्डी ये रही ह्यूमरस, दो हड्डी हमारी यहाँ हो गई रेडियस और अल्ना, तीन हो गई अब तक। आठ हड्डी हमारी कार्पल्स हो गई, आठ, और पाँच हो गए हमारे मेटाकार्पल्स और चौदह हो गए हमारे फेलेंजेस। तो अगर इनको टोटल करें हम लोग तो क्या बनता है हमारा, थर्टी हमारी पूरी की पूरी हड्डियाँ इसमें बन जाती हैं। बात आती है अगर इनको टोटल करें कि एक फीमर, दो टीबिया और बाकी टार्सल्स, मेटाटार्सल्स और फेलेंजेस, इन सबको अगर हम लोग ऐड करते हैं तो ये ट्वेंटी नाइन बन रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया टार्सल कितना है सेवन और कार्पल कितना होता है आठ। तो ये भाई सात और आठ की फिगर हो गई, तो ये बराबर कैसे आएगा? तो आप इधर गौर करो कि हमारे पास जो लेग है यानी लोअर लिम्ब है उसके अंदर हमारा पटेला नाम की एक हड्डी होती है जिसको हम लोग नी कैप बोलते हैं, जो हमारे घुटने के ऊपर प्रेजेंट होती है। आप इसको छू करके पैल्पेट करके भी देख सकते हो। इसीलिए हम लोगों ने देखा कि टार्सल यहाँ सात हैं, बल्कि कार्पल जो थे वो अपर लिम्ब के अंदर वो आठ थे, और उसकी कंपनसेशन आपको यहाँ मिल गई पटेला के रूप में। तो दोनों लिम्स के अंदर आपको थर्टी थर्टी देखने को मिल गए। तो ईच लिम्ब के अंदर कितनी बोन्स हो गई? थर्टी बोन्स हो गई। The bones of the hand क्या होती हैं? ह्यूमरस होती है, रेडियस होती है, अल्ना होती हैं, कार्पल है, मेटाकार्पल हैं हमारे, और फेलेंजेस हैं। इनका नंबर मैंने आपको बता दिया। लोअर लिम्ब के अंदर फीमर होगी, टीबिया और फिबुला होगी, टार्सल, मेटाटार्सल और फेलेंजेस देखने को मिलेगा। ये याद रखना, टार्स जो हमारी टीबिया है वो थंब की तरफ होगी और इधर जो हमारी रेडियस, रेडियस है वो हमारे थंब की तरफ होगी। फिर बात कर रहे हैं हम लोग क्या कि जो बोन्स है हमारी लेग की, ये हमें देखने को मिली पूरी की पूरी, हमने डायग्राम में पढ़ लिया इसको। एक कप शेप की बोन है जिसको पटेला बोलते हैं, जो कि कवर करती है हमारे नी को, किधर, वेंट्रली, और नी कैप इसका नाम है। वेंट्रली मतलब सामने की तरफ। अब बात आती है हमारे गर्डल्स की। हम लोगों ने अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर लिम्स पढ़ लिए, अब गर्डल्स पढ़ने हैं कि दो गर्डल हैं हमारे, एक है पेक्टोरल गर्डल और एक है हमारा पेल्विक गर्डल। जो पेक्टोरल गर्डल है इसको आप बोलते हो कंधा, और जो पेल्विक गर्डल है ये हमारा बनता है पेल्विस। अब जो पेक्टोरल गर्डल है इसमें चार हड्डियाँ आती हैं। चार हड्डियाँ का कैसे, लेफ्ट और राइट की दो दो हड्डियाँ, दो दो हड्डियाँ कौन सी हमारी, एक है स्कैपुला और दूसरी है क्लाविकल। अब बात आती है क्या, each girdle is formed of two halves, ये चीज़ हमें बताई। Each half of the pectoral girdle consist करता है क्लाविकल और स्कैपुला। स्कैपुला कैसी है हमारी, ट्रायंगुलर है और फ्लैट बोन है, फ्लैट बोन है। अब ये नोट करते चलना, अब तक जितनी भी फ्लैट बोन्स के बारे में नाम आता जा रहा है, अब तक किस किस के बारे में नाम आया है फ्लैट बोन का। सबसे पहला आया था स्टर्नम के केस में, स्टर्नम हमारी फ्लैट बोन है।
स्टर्नम जो थी हमारी कैसी थी? फ्लैट बोन थी हमारी स्टर्नम। उसके बाद हमने देखा था कि हमारी जितनी भी रिब्स हैं, रिब्स भी कैसी हैं हमारी? फ्लैट बोन्स हैं। अब तीसरी हड्डी के बारे में जिक्र आ रहा है, किसके बारे में? हमारे स्कैपुला के बारे में, कि स्कैपुला भी हमारी फ्लैट बोन है। और ये कहाँ पर सिचुएटेड है? ये डॉर्सल यानी पीछे की तरफ, पीठ की तरफ होगी, dorsal part of the thorax के अंदर प्रेजेंट है। और ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, सेकंड एंड सेवेंथ रिब के बीच में प्रेजेंट है, सेकंड एंड सेवेंथ रिब के बीच में। ये मत सोचना कि स्कैपुला जो है, स्कैपुला जो है क्योंकि वो डॉर्सली प्लेस्ड है तो सेकंड और सेवेंथ वर्टिब्रा की बात हो रही है, नहीं, सेकंड और सेवेंथ रिब के बीच में ये लोकेटेड है। डॉर्सल फ्लैट ट्रायंगुलर बॉडी जो होती है स्कैपुला की, स्लाइटली एलिवेटेड इसके अंदर रिज प्रेजेंट होता है जिसको हम लोग स्पाइन कहते हैं, जो कि प्रोजेक्ट करता है एक flat again flat expanded process की तरफ जिसका नाम है एक्रोमियन प्रोसेस। और इस एक्रोमियन प्रोसेस से जुड़ता है हमारा, हाँ, इस एक्रोमियन प्रोसेस से जुड़ती है हमारी clavicle. The clavicle articulates with this acromion process. Acromion process किसका निकला हुआ पार्ट है? तो ये हमारे स्कैपुला का एक्सटेंडेड पार्ट है। The dorsal flat triangular body of scapula जो है एक स्लाइटली एलिवेटेड रिज फॉर्म करती है जिसको हम लोग स्पाइन कहते हैं। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन के अंदर, what is the name of the structure which is formed as a slightly elevated ridge from the scapula, which is also called as the spine of the scapula, जिसका नाम है क्या? एक्रोमियन प्रोसेस इसका नाम है। कौन सी हड्डी इससे आर्टिकुलेट करती है? हमारी क्लाविकल इससे आर्टिकुलेट करती है। अब एनसीईआरटी क्या कह रही है कि जो पेक्टोरल और पेल्विक बर्डन गर्डल की जो बोन्स होती हैं ये हेल्प करती हैं आर्टिकुलेशन ऑफ अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब की बोन्स को किसके साथ? एक्सियल स्केलेटन के साथ। यानी हमारे गर्डल का क्या काम है? हमारे लिम्ब्स को एक्सियल स्केलेटन से जोड़ने का काम है। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट बन जाती है आपकी, the function of the girdle पूछा जा सकता है। तो गर्डल्स का क्या फंक्शन है कि इनका काम ये है कि आर्टिकुलेशन करें ये लिम्ब्स का किसके साथ? एक्सियल स्केलेटन के साथ। अब एनसीईआरटी कंटिन्यू करती है, बिलो दी एक्रोमियन, एक्रोमियन के नीचे एक डिप्रेशन प्रेजेंट है, एक हॉलो शैलो कैविटी प्रेजेंट है जिसका नाम होता है ग्लिनॉइड कैविटी। इस ग्लिनॉइड कैविटी के अंदर हेड ऑफ द ह्यूमरस जो है हमारा, ये आकर के फिट हो जाता है और क्या फॉर्म करता है? शोल्डर जॉइंट फॉर्म करता है। और शोल्डर जॉइंट किस तरीके का जॉइंट है? बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है। आप यहाँ देख भी सकते हो कि ये हमें दिखा रखा है कि ये पीछे, ये सामने तो हो गई हमारी क्लाविकल जिसको आप कॉलर बोन भी कहते हो। पीछे हम लोग देख पा रहे हैं कि ये आउटलाइन आ रही है किस चीज़ की, हमारी स्कैपुला की। स्कैपुला का पीछे से ऐसे ये प्रोसेस उठ के भी आ रहा है जिसका नाम है एक्रोमियन प्रोसेस। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रखा है, एक्रोमियन प्रोसेस। और ये हड्डी क्या रिप्रेजेंट कर रखी है हमारी क्लाविकल। क्लाविकल का गौर करो तो एक इसके अंदर इस तरीके की कर्व हुआ और दूसरा कर्व इसका इस तरीके का हुआ। एक कर्व ऐसा, दूसरा कर्व ऐसा, कुछ इस तरीके से हमारी क्लाविकल बनी हुई है। तो ये लेबलिंग पूछ सकते हैं कि ये जो लेबलिंग है ये क्लाविकल है और इसके तुरंत बाद क्या दिख रहा है आपको, ये एक्रोमियन प्रोसेस दिख रहा है किसका, हमारी स्कैपुला का। और सामने क्या दिख रहा है आपको उसके बाद कि ये हमारा हेड ऑफ द ह्यूमरस है। इसके अंदर हमारे को ये ट्रोकेंटर दिख रहे हैं या ट्यूबरकल भी कहते हैं इनको, कि ये लेसर ट्यूबरकल, ग्रेटर ट्यूबरकल। बहरहाल ये एमबीबीएस लेवल की चीज़ है, आपको बस इतना याद रखना है कि ये हेड ऑफ द ह्यूमरस है जो ग्लिनॉइड कैविटी के अंदर फिट हो गया और बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है ये, जो शोल्डर जॉइंट फॉर्म हुआ है। Each clavicle is a long bone है, लॉन्ग बोन है। अब देखो लॉन्ग बोन का एग्जाम्पल भी बोल, बोला इसने, लॉन्ग बोन है तो लॉन्ग बोन क्या हो गई हमारी, क्लाविकल हो गई। एनसीईआरटी ने अब तक आपको दो तरीके की बोन बताई, एक बताई फ्लैट बोन कौन कौन सी है, एक बताई लॉन्ग बोन कौन कौन सी है। लॉन्ग बोन के अंदर क्या बता दिया अब तक कि ये ह्यूमरस हमारी लॉन्ग बोन है, ये फीमर हमारी लॉन्ग बोन है और क्लाविकल हमारी लॉन्ग बोन है। यही चीज़ बताया एनसीईआरटी ने आपको। अब हम लोग फर्दर कंटिन्यू करें इसके अंदर तो जो क्लाविकल है हमारी वो लॉन्ग सिलेंडर बोन है, यानी बारीक पतली सी बोन है, लॉन्ग बोन है जिसके दो कर्वेचर्स हैं और इस बो इस बोन को कॉमनली आप कॉलर बोन के नाम से जानते हो। फिर बात आती है हमारी पेल्विक गर्डल की। जो पेल्विक गर्डल है उसके अंदर दो कॉक्सल बोन्स होती हैं। पेल्विक गर्डल के अंदर कितनी बोन है? दो बोन्स हैं। क्या नाम है उनका? कॉक्सल बोन है। ये कॉक्सल बोन किसके फ्यूजन से बनी है? ईलियम, इशियम और प्यूबिस के मिलने से बनी है। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये तीन हड्डियों के मिलने से बनी है। किन किन तीन हड्डियों से? इलियम, इशियम, प्यूबिस से मिलने से हमारी कॉक्सल बोन बनी है। तो लेफ्ट कॉक्सल बोन और राइट कॉक्सल बोन दोनों इसी तरीके से बनी है और इन तीनों के फ्यूजन पे जो इनका पॉइंट ऑफ फ्यूजन होता है इन तीन हड्डियों का, इलियम, इशियम और प्यूबिस का, वहाँ पर एक कैविटी बन जाती है। यानी ये इस तरीके से जुड़ रही है एक, दूसरी इस तरीके से जुड़ रही है, तीसरी इस तरीके से जुड़ रही है, तो ये एक ना कैविटी बन जाती है और इस कैविटी का नाम क्या है? एसिटाबुलम। और जो हेड ऑफ द फीमर होता है हमारा वो इसी में आके जुड़ता है।
To which the thigh bone, thigh bone articulate. Thigh bone कौन सी है अब? उसका नाम है भैया फीमर। तो अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है what is the name of the thigh bone, तो थाई बोन है हमारी फीमर। ये फीमर किससे जाके अटैच होती है? तो थाई बोन यानी फीमर हमारी आर्टिकुलेट करती है जाके एसिटाबुलम के साथ, एसिटाबुलम के साथ जाके। एसिटाबुलम फॉर्मेशन कैसे होती है? तो जो point of fusion of ilium, ischium और प्यूबिस है उसको हम लोग क्या कहते हैं? उस कैविटी को एसिटाबुलम बोलते हैं। क्या बनता है इससे भैया? इससे बनता है हमारा थाई जॉइंट। इससे बनता है क्या हमारा? हमारा बनता है इससे थाई जॉइंट बनता है, यानी ये वाला जॉइंट है ये। अब बात आती है क्या कि एक इंपॉर्टेंट और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझनी है कि ये जो ईलियम नाम है ना, ये ईलियम नाम, इससे भी धोखे में मत आ जाना। इस नाम की स्पेलिंग याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी नाम की स्पेलिंग क्या है? I L I U M. आपने एक ईलियम के बारे में और पढ़ा है, उसके लिए मैंने स्क्रीनशॉट लेकर के रखा है डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन चैप्टर में से कि ileum opens into the large intestine. और ये आपको याद दिलाए अगर कि ईलियम क्या है, हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के लास्ट पार्ट का नाम है। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट्स, पहला डुओडेनम, दूसरा जेज्यूनम और तीसरा ईलियम। इस ईलियम की स्पेलिंग के ऊपर अगर आप गौर करो तो इसकी स्पेलिंग क्या है, I L E U M. इसके अंदर ई है और इसके अंदर आई है। इस चीज़ को याद रखना। आपने हड्डी की बात करनी है तो ये आई वाला लेना है। इसको मैंने इस तरीके से याद रखा था आईपी के नाम से। ईलियम वाले के अंदर जिसमें आई आता है वो हमारे पेल्विक गर्डल के अंदर यूज़ होना है। तो ये है हमारा पूरा का पूरा, अ, Skeletal System. अब एनसीईआरटी लास्ट में कह रही है कि जो दो हाफ्स हैं हमारे, the two halves of the pelvic girdle कहाँ पर मीट करते हैं? वेंट्रली मीट करते हैं, यानी सामने की तरफ मीट करते हैं, जिससे क्या फॉर्म हो पाए? प्यूबिक सिम्फाइसिस फॉर्म हो पाए। और प्यूबिक सिम्फाइसिस मैं आपको पहले ही बता चुका किस टाइप की कार्टिलेज को कंटेन करेगी, फाइब्रस कार्टिलेज को ये कंटेन करेगी। अब हम लोग कुछ, अ, पी वाई क्यूज़ देख लेते हैं हमारा। अब एन सी ई आर टी क्या इसमें नीट में क्या पूछा गया है 2021 के अंदर कि स्कैपुला के बारे में। अच्छा, मेरा क्या रिकमेंडेशन रहता है कि देखो आपको क्या बल-, बता रखा है कि ए ये हड्डियों के नाम दे रखे हैं लेफ्ट लिस्ट के अंदर और राइट लिस्ट के अंदर आपको इनमें से मैच करना है। बच्चे क्या करते हैं, अमूमन लेफ्ट लिस्ट को पढ़ के राइट की तरफ जाते हैं। देखो ये जो है ये नॉन स्पेसिफिक है, जिससे आपको एक स्पेसिफिक चीज़ देखनी है। मैं रेकमेंड करता हूँ कि स्पेसिफिक चीज़ से फिर स्पेसिफिक चीज़ की तरफ आओ।
अब यहाँ पर है जैसे फाइब्रस जॉइंट के बारे में बात करें तो फाइब्रस जॉइंट कहाँ पर देखने को मिलेगा? अगर मैं ये क्रेनियम देखता हूँ तो भाई मुझे क्रेनियम के बारे में जानने के लिए ये चारों पॉइंट पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। मेरी बात समझो, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। जैसे मुझे क्रेनियम के बारे में पता करना है कि मेरे को लिस्ट वन से लिस्ट टू को अगर मैच करना है और मैं क्रेनियम को देख रहा हूँ कि भाई क्रेनियम है तो क्रेनियम के बारे में, क्रेनियम के बारे में क्या बता रखा है, तो मैं ये भी पढ़ूंगा, ये भी पढ़ूंगा, ये भी और ये भी पढ़ूंगा। लेकिन अगर मेरे को पता है कि ये फाइब्रस जॉइंट दिख रहा है मुझे इधर, कि मैं राइट टू लेफ्ट मैचिंग करूं तो फाइब्रस जॉइंट को मुझे मैच करना है, तो फाइब्रस जॉइंट मेरे दिमाग में आएगा खट से क्या कहाँ पर देखने को मिलता है कि मेरे को ब्रेन बॉक्स के अंदर यानी क्रेनियम में देखने को मिलता है, तो मैंने इसको मैच कर दिया इससे। सेकंड चीज़, ट्रायंगुलर फ्लैट बोन क्या है? ट्रायंगुलर फ्लैट बोन क्या होती है? मेरी स्कैपुला होती है, तो मैंने फोर्थ को जो है ए से मैच कर दिया। अब तीसरी चीज़ फ्लैट बोन क्या है? तो फ्लैट बोन कौन कौन सी है? मेरी स्टर्नम है फ्लैट बोन, रिब्स है मेरी फ्लैट बोन, और क्या है मेरी फ्लैट बोन? एक और चीज़ थी, तीन बोन्स को हमने फ्लैट बोला था, एक हमारी स्टर्नम थी, एक हमारी स्टर्नम है, दूसरी क्या है हमारा रिब्स जितनी भी हैं वो सब हमारी फ्लैट बोन्स है, और एक और हमने फ्लैट बोन बोली थी हमारी स्कैपुला। तो फ्लैट बोन जो है वो हमारी स्टर्नम हो रही है। फिर बचता है कार्टिलेजनस जॉइंट, तो हमने पढ़ा था किसके अंदर देखने को मिलते हैं, वर्टिब्रल कॉलम के अंदर देखने को मिलते हैं। अच्छा अब देखो इसी चीज़ से मेरी वो सेकंड जो मैंने एविडेंस दिया आपको वो भी आपको साबित हो गया कि आप यहाँ देखते स्कैपुला है, scapula is a flat bone हो सकता है आप ए को टू से मैच कर देते, और स्टर्नम है हमारा ये भी फ्लैट बोन है, तो ये दोनों के लिए ये नॉन स्पेसिफिक है लेकिन ये स्पेसिफिक है, ये चीज़ समझ में आ रही है। और ये ट्रायंगुलर फ्लैट बोन है, ये स्पेसिफिक है क्योंकि ट्रायंगुलर जो फ्लैट बोन आपको पता है वो कौन सी है, सिर्फ और सिर्फ हमारी स्कैपुला है। नॉर्मल फ्लैट बोन के अंदर स्टर्नम आ गई लेकिन ट्रायंगुलर फ्लैट बोन के अंदर स्कैपुला आएगा। तो इस तरीके से आपको देखना है, हो सकता है किसी क्वेश्चन के अंदर लिस्ट वन जो है नॉन स्पेसिफिक हो या स्पेसिफिक हो, तो इस तरीके से हमें मैच करके चलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा क्वेश्चन के हिसाब से। अब एनसीईआरटी कहती है क्या कि select the incorrectly matched pair from the following. NEET पूछ रहा है आपसे कि इनकरेक्टली मैच्ड पेयर जो है इनमें से वो बताओ। कॉन्ड्रोसाइट, कॉन्ड्रोसाइट का क्या मतलब है? कार्टिलेज में रहने वाले सेल, कार्टिलेज के सेल। और कॉन्ड्रोब्लास्ट का मतलब क्या था? कार्टिलेज को बनाने वाला सेल। कॉन्ड्रोक्लास्ट का मतलब क्या था? कार्टिलेज को डिसॉल्व करने वाला सेल। तो ये तो स्मूथ मसल की बात कर रहा है, यही इनकरेक्ट है, आंसर हो गया ए। फिर बात कर रहे हैं हम लोग क्या कि मैच करो, अ, फॉलोइंग कॉलम्स को एक, अ, उसमें से करेक्ट ऑप्शन में से। ये 2020 के सितंबर का पेपर है। फ्लोटिंग रिब्स की बात हो रही है, फ्लोटिंग रिब्स किसको है? अब फिर वही बात, अब ये नॉन स्पेसिफिक है, ये स्पेसिफिक है, हम लोग राइट टू लेफ्ट चलते हैं फिर से। Located between the second and seventh ribs, तो ऑब्वियसली ये किसकी बात हो रही है? हमारे स्कैपुला की बात हो रही है, हमने इसको स्कैपुला से मैच कर दिया।
फिर बात कर रहे हैं हम लोग लास्ट ऑप्शन को देखें, do not connect with the sternum. Sternum से कौन कनेक्ट नहीं करता? हमारी फ्लोटिंग रिब्स नहीं करती। हमने ए को फोर्थ से मिला दिया, ए को फोर्थ से मिलाया तो इसके अंदर सिर्फ एक ऑप्शन है, आंसर हमारा सी हो गया, हमें बाकी की देखने की ज़रूरत ही नहीं बची। अब और हमारे पास जो पी वाई क्यू बनते हैं वो यहाँ पर हैं। एक पे एक ये आया हमारा कि out of X pair of ribs जो ह्यूमंस के अंदर होती हैं, ओनली वाई पेयर्स जो हैं वो ट्रू रिब्स हैं। 2017 का क्वेश्चन है। तो एक्स पेयर ऑफ रिब्स कितनी होती है हमारे पास? 12 पेयर ऑफ रिब्स होती हैं ह्यूमन के अंदर। कितने पेयर जो हैं हमारे ट्रू रिब्स के हैं? सात ट्रू रिब्स हैं, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ, सेवन यानी फर्स्ट टू सेवेंथ। जो समझा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि कितना, देखो एक सवाल है कितना, एक सवाल है कौन सा। ये जो कितना है तो ये हुआ कितने का मतलब हाउ मेनी, और कौन से का मतलब हुआ विच। अगर आपसे पूछा जाता है how many pairs are true ribs, तो seven pairs are true ribs. Which pairs are true ribs? First to seventh pairs are true ribs. दोनों सवालों में डिफरेंस समझ लो। कितने पेयर जो हैं हमारे, how many pair, how many pairs are true ribs, तो सेवन पेयर्स जो हैं वो हमारे ट्रू रिब्स हैं। Which of the how which pairs are true ribs, तो first to seventh pair are true ribs. फिर पूछा जाए आपसे कितने हैं आपके जो फॉल्स हैं, तो पूछा जा रहा है हाउ मेनी आर फॉल्स, तो three are false ribs, three pairs are false ribs. फिर पूछ रहे हैं which pairs are false ribs, तो एट्थ पेयर, नाइन्थ पेयर और tenth pair are the false ribs. लेकिन हाउ मेनी के अंदर आएगा तीन पेयर ऐसे हैं जो फॉल्स रिब्स के हैं, और वो कौन से हैं, तो एट्थ है, नाइन्थ है और टेंथ है। फिर पूछा जाएगा how many of the ribs, how many pairs of ribs are floating ribs, तो two pairs of ribs are floating ribs, and which of the pairs of ribs are floating ribs, तो अलेवेंथ और अलेवेंथ और twelfth pair of ribs are floating ribs. लेकिन हाउ मेनी का आंसर में ये टू हो जाएगा। तो ये हाउ मेनी पूछा जा रहा है या विच पूछा जा रहा है, इसका ध्यान रखना। तो ये क्या पूछा आपसे कि out of the X pairs of ribs in human only Y pairs are true ribs, तो ये हाउ मेनी वाला क्वेश्चन है। तो बारह पेयर होते हैं जिसमें से सात हमारे कैसे हैं, वो हैं ट्रू रिब्स हैं, तो इसका आंसर ए हो गया। इस तरीके से हमने ये सारे के सारे PYQs भी हमारे Skeletal System के अंदर कवर कर लिए। This was all about this video. Next lecture के अंदर हम लोग क्या पढ़ेंगे, हमारे जॉइंट्स के बारे में पढ़ेंगे और डिजीजेस के बारे में पढ़ेंगे और इस चैप्टर को कंक्लूड कर लेंगे।